अभी लास्ट वीक USA के content agency ने अपने 27 experience और पुराने writers को fire कर दिया Reason? यह लोग AI tools use करते थे यह लोग AI tools use करते थे उस limit तक कि बहुत ही जादा obvious हो गया था कि वो human efforts बिल्कुल भी नहीं डाल रहे हैं Everything is coming out of chart GPT और company ने उनको decide करा कुछ warnings देने के बाद में कि भाई अब तुम्हारा तो हो चुका यहां से तो टाटा भाई भाई यह देखो इस नालायक बच्चे को जिसने AI tools को इतना blindly use किया कि वो यह तक हटाना भूल गया कि भाई यह जो चीज़ें है यह जन्रेट हुई है AI को use करते रहे लोगों को लगता है AI tools आप लाखो रूपे बना सकते हो वो आपका homework कर देगा वो आपके लिए आपकी meeting से टेंड कर लेगा वो आपको कमाल के business ideas देदेगा इनफाक्ट वो आपके लिए वो business ideas को implement भी कर देगा यहाँ तक ही लोगों को लगता AI आपके लिए खाना भी बना देगा आपके लिए dating भी कर लेगा शादी भी कर लेगा कामल AI तो चाहता ही है ना कि आप single वेले हमेशा जिंदेगी भर अकेले ही बैटे दो अपने घर में जिससे देखो वो इंसान AI टूल्स के बारे में ग्यान बाटने में लगावाई यार पर इसमें गलत क्या है यार बहुत ही simple logic के AI बनाया है हमने इसलिए था ताकि हमारा काम आसान हो जाए ए तुमने गौर किया काम आसान करने के लिए AI टूल्स को बनाया गया ना कि काम करने के लिए तु समझा? हाँ नै तु समझा नहीं और यही बहुत बड़ी problem मनती जारी है कि लोग चाहते हैं कि AI उनका काम कर दे ना कि वो AI टूल्स को यूज़ करके कुछ काम को आसान करने के लिए यूज़ करें उसको जिएको अगर आप खुद AI को अपनी जगे पर रिप्लेस कर रहे हो तो उससे बहुत ही बड़े-बड़े नुकसान हो रहे है पहला का आप की learning का हो जाएगा time's up और अगर वो होता है तो आपको बड़ी-बड़ी opportunity से अपने हाथ को धोना पड़ेगा for sure दूसरा ये समझो कि जब AI काम करता है तो कोई भी बेवकुफ इनसान भी ये समझ लेगा कि वो AI ने काम किया आपने नहीं आप employer वो सीज को notice करेगा पहली बार दूसरी बार तीसरी बार कुछ राएं बाद में आपको warnings देगा warning देने के बाद में बोलेगा भाई साब मैं अपना time और पैसा दोनों बचा लेता हूं आप निकलो या information आप इन tools को यूज करके निकालते हैं उसका verify होना जरूरी है क्योंकि उसका 100% authentic होने की chances हैं वो बहुत ही जाला कम है मेरे साबसे और चौती चीज है AI आपको आलसी बनाता है आपके work ethics को खतम कर देता है आप काम के seconds में खतम करना है because that is what is most important for you now तो चलो यह सब तो हो गए नुकसा पर भाई मानना पड़ेगा AI चीज तो बड़ी काम की है हमने बनाए इसलिए था ताकि वो हमारे काम आपाई तो definitely होंगे ना या पर देखो आपको AI के फायदे तब महसूस करने को मिलेंगे जब आप AI को जो इन्फरमेशन, एडिट करो, वेरिफ़ा करो उसके बाद में फायदी करो, एको एक्स्ता आइड करने के लिए यूज करो ना कि उनली आइडिया करने के लिए, यानि कि पूरा-पॉरा डेपेंड ना होते हुए अपने खुदके सबसे पहला आइडिया करो उसके बाद म आपके लिए आपके लिए डेफिनिती एक अमेजिंग बूसर हो सकता है आपके रिजल्स के लिए, प्रोड़क्टिविटी के लिए और ज्यादा पैसा कमाने के लिए तो मेरे सबसेट is always a wise decision कि आप इसको as a booster use करो ना कि आज समझ जो पूरा का पूरा काम आपको करके दे रहा है, which is absolutely crap और पांचवा भाई, अपने reasons खुद ढूंडो इस चीज को use करने के लिए क्योंकि फायदे अनेक है, नुकसान पी अनेक है, आपको decide करना है कि आपको इस चीज को अपने फायदे के लिए या फिर अपने नुकसान के लिए And having said that, मैं यही बोलना चाहूंगा, AI tools are definitely here for a decade, काफी amazing, must-must, और tools आने वाले हैं, जो आपके जिन्दगी को आसान कर देंगे Completely उसके पर rely मत कीजिए, make sure you're using it to your advantage, उसका फायदा उठाईए, चीजों का आसान करने के लिए यूज करो, छोटे मोटे काम को automate करने के लिए यूज करो, ना कि अपने काम को replace करने के लिए Having said that, इस वीडियो में से इतना इश्यर करना चाहता था, वीडियो पसंद आता है, तो जाने के बएले like zero कर देना, बाकी में मिलोगा आपको next video तब तके लिए take care and keep hustling